नमस्कार, इन खबर में आपका स्वागत है। मैं विद्याशंकर तिवारी हूँ। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज कलकत्ता पोर्ट ट्रस्ट के 150वीं सालाना कार्यक्रम में भाग लेने के लिए पहुँचे। वहाँ पे वहाँ के मुख्यमंत्री Mamata Banerjee मिलने पहुँची। तो सबके जहन में एक ही सवाल उभर रहा था कि इतनी कड़वाहट के बाद दोनों नेता मिलेंगे तो क्या बातें होंगी, क्या बातें हुई होंगी। एक तरफ Mamata Banerjee जो सीएए के खिलाफ धरना प्रदर्शन चल रहा है उसमें पार्टिसिपेट किया, एयरपोर्ट पे अपने मंत्री को भेज दिया प्रधानमंत्री को रिसीव करने के लिए, ठीक है, वहाँ पे गवर्नर जगदीप धनखड़ थे। और उसके बाद से जब मुलाकात हुई प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से तो काफ़ी कुछ औपचारिकताएं जो दुआ सलाम एक दूसरे का हालचाल पूछने का होता है वो सब खड़े खड़े हुआ। फिर बाद में थोड़ी देर के लिए दोनों नेता बैठे और बातचीत शुरू हुई। तो जो खबरें आ रही है सोर्सेज के हवाले से उसके मुताबिक बातें ये हुई कि औपचारिकताओं के बाद Mamata Banerjee ने कहा कि सीएए, एनआरसी और जो सीपीआर है वो उनका राज्य स्वीकार नहीं करेगा क्योंकि उनके राज्य में इसको लेकर के काफ़ी विरोध हो रहा है। दरअसल होता क्या है कि जब किसी बात पे ऑब्जेक्शन जताना होता है तो नेताओं का कहने का एक खास अंदाज होता है कि उनके प्रदेश में इस चीज़ को लेकर के काफ़ी विरोध हो रहा है, लोग नहीं चाहते हैं, लोग विरोध में खड़े हैं, धरना प्रदर्शन हो रहा है वगैरह वगैरह। इसी बात को Mamata Banerjee ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के सामने कहा। अब मोदी के सामने दिक्कत ये थी कि जिस सीएए को पार्लियामेंट ने पास किया है, उनकी गवर्नमेंट ने जो है उस पर स्टैंड लिया है और गृह मंत्री अमित शाह बोल चुके हैं कि एक इंच भी सीएए के मुद्दे पे सरकार जो है पीछे नहीं हटेगी। तो स्वाभाविक सी बात है कि जो कैबिनेट की बैठक हुई थी या जब फैसला लिया गया तो उसको चेयर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ही कर रहे थे। वो भी कई मीटिंगों में ये बात बोल चुके हैं कि पीछे हटने का या इस पर समझौता करने का सवाल ही पैदा नहीं होता। तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी Mamata Banerjee को क्या जवाब देते? सो उन्होंने टालने के अंदाज में बताया जा रहा है कि ये कहा कि अभी तो मैं दूसरे दूसरे कार्यक्रमों में भाग लेने के लिए यहाँ पे आया हूँ, आप दिल्ली आइए तो इस पे बात होगी। यानी कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी बहुत सफाई सफाई से Mamata Banerjee की बात को टाल गए। वहाँ पे इसका जिक्र ज़्यादा करना या डिस्कशन करना उन्होंने उचित नहीं समझा, क्योंकि वो जान रहे हैं, सरकार का भी स्टैंड जान रहे हैं और Mamata Banerjee का भी स्टैंड जान रहे हैं। Mamata Banerjee सबसे पहले उन राज्यों में शामिल है जिसने डिक्लेयर किया था कि हम जो है सीएए और एनआरसी तो छोड़िए, एनपीआर को भी नहीं मानेंगे। उसके बाद ही केरल और कांग्रेस शासित राज्यों से आवाज़ उठी थी। केरल ने तो विधानसभा में प्रस्ताव भी पारित कर दिया, उसको लेकर के दिल्ली के अखबारों में विज्ञापन भी दे दिया, जिसको लेकर वहाँ के राज्यपाल जो है आरिफ मोहम्मद खान वो विरोध जता रहे हैं कि ऐसा केरल सरकार को करने का हक ही नहीं है। प्रस्ताव पारित करना अलग बात है, एक राजनीतिक दल के रूप में विज्ञापन दिए हुए होते तो बात समझ में आ रही थी केरल सरकार संसद द्वारा पारित कानून के खिलाफ कैसे कोई विज्ञापन दे सकती है। और Mamata Banerjee ने ऐसा कोई विज्ञापन तो फिलहाल नहीं दिया, लेकिन प्रधानमंत्री मोदी के सामने अपना विरोध जता दिया। अब देखते हैं कि ये इस पे और आगे उनका क्या स्टैंड रहता है। लेकिन क्योंकि स्वाभाविक सी बात है कि 2021 में जब वहाँ पे विधानसभा का चुनाव है तो जिस तरीके से Mamata Banerjee का वोट बैंक मजबूत हो सकता है वो वोट बैंक मजबूत करने की कोशिश करेंगे, यानी कि सीएए का विरोध करके 37% के आसपास वहाँ मुस्लिम आबादी है, स्वाभाविक रूप से ये उनका वोट बैंक है। और जिस तरीके से बीजेपी का वोट बैंक मजबूत होगा वो बीजेपी करेगी। आ, Mamata Banerjee की इसीलिए कांग्रेस और लेफ्ट से भी नहीं पट रही है, क्योंकि वो दोनों एक प्लेटफॉर्म पे आ जा रहे हैं, उनको वहाँ पे विरोध हो रहा है। इसलिए उन्होंने, आपको याद होगा पिछले दिनों जब भारत बंद था उसमें भी उन्होंने शिरकत नहीं की थी, कहा कि आपका मकसद अच्छा होगा, सीए के विरोध को लेकर के था, आपका मकसद अच्छा होगा, लेकिन हम इस विरोध भारत बंद में शामिल नहीं होंगे क्योंकि सरकार को नुकसान हो रहा है। खैर, ये राजनीति है, कभी कोई स्टैंड, कभी कोई स्टैंड, कभी कांग्रेस और लेफ्ट के थोड़ा नज़दीक आ जाती हैं, कभी दूरी बना लेती हैं, कभी बीजेपी से दूरी, बीजेपी से तो दूरी अब उनकी बनेगी ही बनेगी, क्योंकि पश्चिम बंगाल में बीजेपी अपने को मजबूत कर रही है और अगले साल विधानसभा का चुनाव है। देखते हैं अभी राजनीति कौन कौन सी करवट लेती है। जैसे इसमें कोई और अपडेट मिलेगा हम आपको बताएंगे। आप देखते रहिए हमारा digital channel InKhabar. Thank you.
InKhabar channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें।